संसद का मानसून सत्र चल रहा है, जिसमें सत्ता पक्ष और विपक्ष के बीच गतिरोध जारी है। इसी बीच Congress के सभी निलंबित सांसदों का निलंबन रद्द कर दिया गया है। लोकसभा में विपक्ष के साथ सहमति के बाद सस्पेंशन खत्म करने के लिए प्रस्ताव लाया गया था, जिसके बाद लोकसभा से निलंबित सांसदों का सस्पेंशन खत्म कर दिया गया। om birla ने सभी दलों के नेताओं की बैठक बुलाई थी। स्पीकर बिरला के कहने के बाद सरकार लोकसभा में सांसदों के निलंबन को हटाने का प्रस्ताव लाई। om birla ने कहा कि वे सभी सदस्यों से अपील करते हैं कि प्ले कार्ड लेकर कोई भी सदन में न आए। आखिरी बार मौका मिल रहा है, अगर कोई प्ले कार्ड लेकर आएगा तो कार्रवाई करनी पड़ेगी। दरअसल संसद के मानसून सत्र में महंगाई, जीएसटी जैसे मुद्दों को लेकर जमकर हंगामा हुआ। विपक्ष लगातार इन मुद्दों को लेकर विरोध प्रदर्शन कर रहा है। जुलाई के आखिरी में संसद में प्ले कार्ड दिखाने के चलते Congress के चार सांसदों को लोकसभा से पूरे सत्र के लिए निलंबित कर दिया गया था, जिनमें मणिकम टैगोर, टीएन प्रतापन, जोथिमणि और राम्या हरिदास शामिल थे। इसके बाद सदन में जमकर हंगामा हुआ था। निलंबन के खिलाफ Congress सांसदों ने संसद परिसर में धरना भी दिया था। IANS की रिपोर्ट।